ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा और साथ ही सोमवार के दिन पड़ रहा है हरतालिका तीज का व्रत। यह योग बहुत बड़ा योग कह सकते हैं, क्योंकि यह व्रत भी भगवान शिव और माता पार्वती का है और सोमवार का दिन भी भगवान शिव और माता पार्वती का होता है। दोस्तों, साल के कुछ ऐसे सहयोग बनते हैं, अगर इन सहयोगों में उपाय किया जाए, व्रत तो वैसे सभी करते हैं, सुहागिन महिलाएं ये व्रत करती हैं, कुंवारी कन्याएं वर प्राप्ति के लिए व्रत करती हैं। सुहागिन महिला अगर ये व्रत करती हैं तो पुत्र की प्राप्ति होती है, धन की प्राप्ति होती है तथा पति की आयु लंबी होती है, कभी कोई कष्ट नहीं आता, परिवार में सुख और समृद्धि बढ़ती है और भगवान शिव हर मनोकामना पूरी करते हैं। लेकिन बात करते हैं कि साल के कुछ ऐसे दिन होते हैं, कुछ ऐसे संयोग होते हैं, इन संयोगों में अगर उपाय किए जाएं तो उनका बड़ा महत्व होता है। हरतालिका तीज का जो व्रत होता है ये बहुत बड़ा व्रत होता है। महिलाएं निर्जल व्रत रखती हैं, भगवान की फिर कथा सुनती हैं, फिर व्रत का पारण किया जाता है, तो बहुत बड़ा महत्व है। इस दिन आपको एक चीज़ जरूर खा लेनी है। वैसे इसमें आप नारियल का पानी पी सकते हैं, मौसमी फल खा सकते हैं, लेकिन दो एक चीज़ आपको ज़रूर खानी है और साथ ही एक उपाय भी आपको करना है। ये दो कार्य आपको जरूर करने हैं, इसके करने से आपकी मनोकामना पूरी होगी। सुबह स्नान करने के बाद में भगवान शिव जी का पूजन करें। पहले भगवान शिव, माता पार्वती और गणेश जी की प्रतिमा बना ले, मिट्टी की एक चौकी पर कपड़ा बिछा करके प्रतिमा स्थापित करें, पूजा की सामग्री रखें। इस दिन भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए और अपनी इच्छा बोल करके एक धतूरे का फल जिस पर चंदन लगा हुआ हो और दो बेलपत्र, दो आग के पुष्प, इन पर बेलपत्रों पर ओम नमः शिवाय लिख करके भगवान शिव को समर्पित करें और खीर का प्रसाद इस दिन भगवान शिव को समर्पित करना है। महिलाएं अपनी इच्छा बोल करके इस दिन माता पार्वती को श्रृंगार अर्पण करेंगी। सोलह श्रृंगार अर्पण किया जाता है और साथ ही उसमें से सिंदूर, सिंदूर का बड़ा महत्व होता है आज के दिन। महिलाएं सिंदूर माता पार्वती को समर्पित करें, थोड़ा सा सिंदूर माता पार्वती के लगाएं और जो उंगली में सिंदूर बचेगा वो बाकी सिंदूर में मिला करके आप इस सिंदूर को संभाल के रखिए और अपनी मांग में भरिए। ये बहुत ही शक्तिशाली सिंदूर बन जाता है, माता पार्वती का आशीर्वाद प्राप्त होता है, क्योंकि सिंदूर का संबंध पति से होता है, पति की आयु से होता है, तो इसलिए कभी भी जीवन में पति के ऊपर कोई कष्ट नहीं आता। कई बार अक्सर ऐसे योग बन जाते हैं कि शरीर पर अनेक प्रकार की परेशानी आती है, लेकिन ये सिंदूर रक्षा करता है। साथ ही महिलाएं अगर ये व्रत करती हैं, सच्चे मन से भगवान की आराधना करती हैं, भगवान से प्रार्थना करती हैं, तो पुत्र प्राप्ति के योग भी बन जाती है, यानी सोनी गोद भर जाती है।
पुत्र प्राप्ति के लिए आप माता पार्वती से प्रार्थना करिए, माता पार्वती अवश्य आशीर्वाद दिलाएंगी, क्योंकि सोमवार का व्रत भी है इस दिन। और सोमवार की कथा में आपने सुना होगा कि किस प्रकार से माता पार्वती के कहने से भगवान शिव ने सेठ को पुत्र का वरदान दिया था। तो आप ये जरूर करें। साथ ही इस दिन पीपल वृक्ष के नीचे चौमुखी दीपक जला के उसमें दो लौंग डाल दें और साथ ही आपको तिल डाल देने और उसकी परिक्रमा करनी है पीपल वृक्ष की। भगवान शिव के सामने बैठ करके ओम नमः शिवाय मंत्र का या गौरी शंकराय नमः मंत्र का 108 बार जाप आपको करना है, ज़्यादा भी कर सकते हैं। इस दिन भगवान शिव के सामने केले का फल, केले का फल आपको चढ़ाना है और उस केले के फल के सामने मंत्र जाप करना है और ये केले का फल आपको खा लेना है। साथ ही महिलाओं को, महिलाओं को जो गर्भवती महिलाएं उनको नारियल का पानी वगैरह, जूस वगैरह पीते रहना है, जिससे कोई प्रभाव ना पड़े, बच्चे पर कोई गलत प्रभाव ना पड़े, इस बात का ध्यान रखें। mesh rashi, Mithun Rashi, कर्क राशि, singh rashi, Tula Rashi, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, मीन राशि, ये राशियां इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। तो इस दिन आपको केले का फल खाना है और पूरे नियम से ये व्रत करिए, फिर देखना धन भी बढ़ेगा और संतान का सुख भी मिलेगा। ओम।